हेलो स्टूडेंट्स, हाय, स्वागत है आपका हमारे एएस coaching center में। आज मैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आई हूँ। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो please like, share and subscribe my channel. आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, रिप्रोडक्टिव चाइल्ड हेल्थ आरसीएच का कॉन्सेप्ट भारत में कौन से वर्ष में आया? रिप्रोडक्टिव चाइल्ड हेल्थ का कॉन्सेप्ट भारत में कौन से वर्ष में आया? उन्नीस सौ संतानवे, उन्नीस सौ पंचानवे या उन्नीस सौ चौरानवे या निन्यानवे? तो आरसीएच का कॉन्सेप्ट भारत में उन्नीस सौ संतानवे में आया। सात अप्रैल प्रतिवर्ष किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? विमेंस दिवस, मजदूर दिवस, विश्व स्वास्थ्य दिवस या विश्व क्षय दिवस? ये तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है। सात अप्रैल प्रतिवर्ष किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? विश्व स्वास्थ्य दिवस। वर्ष 2000 एडी तक सभी के लिए स्वास्थ्य स्वास्थ्य प्राप्त करने का उद्देश्य प्रारंभिक स्वास्थ्य देखभाल के द्वारा किसके द्वारा दिया गया था? विश्व स्वास्थ्य संगठन, यूनिसेफ, अल्मा आटा या उपरोक्त सभी। जब तक मैं क्वेश्चन पढ़ रही हूँ, आप चाहें तो अपना आंसर कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। वर्ष 2000 एडी तक सभी के लिए स्वास्थ्य प्राप्त करने का उद्देश्य प्रारंभिक स्वास्थ्य देखभाल के द्वारा किसके द्वारा दिया गया था? अल्मा आटा के द्वारा। अल्मा आटा के द्वारा। डोट्स थेरेपी संबंधित है राष्ट्रीय कुष्ठ रोग नियंत्रण कार्यक्रम द्वारा, राष्ट्रीय एड्स नियंत्रण कार्यक्रम द्वारा, राष्ट्रीय क्षय नियंत्रण कार्यक्रम द्वारा या राष्ट्रीय मलेरिया नियंत्रण कार्यक्रम के द्वारा। डोस्ट डोट्स थेरेपी संबंधित है राष्ट्रीय क्षय नियंत्रण कार्यक्रम द्वारा। इनमें से जीवित वैक्सीन का उदाहरण है TTT vaccine, Sabin vaccine, hepatitis B vaccine या मीजल्स वैक्सीन। इनमें से जीवित वैक्सीन का उदाहरण है साबिन वैक्सीन।
शिशु मृत्यु मृत्यु दर को निर्धारित किया जाता है प्रत्येक सौ में से जीवित जन्म, प्रत्येक हजार में से जीवित जन्म, प्रत्येक दस हजार में से जीवित जन्म या उपरोक्त में से कोई नहीं। ये भी आसान है और शायद ये TGT में आया भी था। शिशु मृत्यु दर को निर्धारित किया जाता है प्रत्येक एक हजार में से जीवित जन्म को। प्रसव के कितने दिन बाद तक मातृ मृत्यु दर मानी जाती है? पंद्रह दिन, तीस दिन, अट्ठाईस दिन या बयालीस दिन। प्रसव के कितने दिन बाद तक मातृ मृत्यु दर मानी जाती है? बयालीस दिन। एनआरएचएम राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन का मुख्य उद्देश्य है शहरी क्षेत्र में ग्रामीण महिलाओं और बच्चों का स्वास्थ्य स्तर सुधारना, ग्रामीण क्षेत्र में महिलाओं और बच्चों का स्वास्थ्य स्तर सुधारना, शहरी और ग्रामीण दोनों क्षेत्र में इनका स्वास्थ्य स्तर सुधारना या उपरोक्त सभी। एनआरएचएम इसका फुल फॉर्म है राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन। राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन का मुख्य उद्देश्य है ग्रामीण क्षेत्र में महिलाओं व बच्चों का स्वास्थ्य स्तर सुधारना। फैमिली प्लानिंग परिवार नियोजन का परमानेंट मेथड कौन सा है? Copper T, oral pills, condom का उपयोग या ट्यूबिक ट्यूबेक्टॉमी या वैसेक्टोमी। फैमिली प्लानिंग परिवार नियोजन का परमानेंट मेथड कौन सा है? ट्यूबेक्टॉमी और वैसेक्टॉमी। अब आप ये कमेंट बॉक्स में बताएँ कि इसमें से कौन सी महिला के लिए और कौन सी पुरुष के लिए। ये एक प्रकार की नसबंदी है। अच्छा, ये फिर से रिपीट हो गया। शिशु मृत्यु दर निर्धारित किया जाता है प्रत्येक एक हजार में से जीवित जन्म पे। प्रसव के कितने दिन बाद मृत्यु दर मानी जाती है? बयालीस दिन बाद। फैमिली प्लानिंग परिवार नियोजन का मुख्य परमानेंट मेथड कौन सा है? ये तो मैंने बता दिया, ट्यूबेक्टॉमी और वास्केक्टॉमी। आप ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि इनमें से कौन स्त्री के लिए और कौन पुरुष के लिए है। फूड हाइजीन कहलाता है फूड साफ करना, सैनिटेशन का सुधार, फूड क्लीन चैन को बनाना या उपरोक्त में से कोई नहीं। फूड हाइजीन कहलाता है सैनिटेशन का सुधार। कौन सी बीमारी की अवस्था में हाई प्रोटीन डाइट दी जाती है? यूरेमिया, जॉन्डिस मतलब पीलिया, माल न्यूट्रिशन मतलब कुपोषण या उपरोक्त सभी। इसका डी ऑप्शन आप मेंशन कर लीजिएगा, उपरोक्त सभी। तो हाई प्रोटीन इन तीनों बीमारियाँ में दी जाती है, यूरेमिया, पीलिया और कुपोषण तीनों में दी जाती है। ये देखिए यहाँ पे उपरोक्त सभी। विटामिन ए की कमी के कारण हो सकता है अंधापन, बहरापन, सूखा रोग या इनमें से कोई नहीं। तो ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है। विटामिन ए की कमी से अंधापन हो सकता है। जहाँ विटामिन ए दिया हो और आंखों से रिलेटेड कोई भी बीमारी हो तो आप समझ जाइएगा कि उसी को टिक करना है। देख लीजिए पूरा ऑप्शन यहाँ पे। डिलीरियम के कारण है सिर में चोट, संक्रमण, मेटाबॉलिक डिसऑर्डर या उपरोक्त सभी। डिलीरियम के कारण है सिर में चोट, संक्रमण, मेटाबॉलिक डिसऑर्डर या उपरोक्त सभी। तो यहाँ उपरोक्त सभी होगा। आत्महत्या के कारण है वर्थलेसनेस, वर्थलेसनेस, होपलेसनेस, हेल्पलेसनेस या उपरोक्त सभी। हेल्पलेसनेस को हिंदी में निराशा बोलते हैं और हेल्पलेसनेस को हिंदी में असहाय बोलते हैं। तो जाहिर सी बात है आत्महत्या के ये तीनों कारण हैं। कौन सी डिफेंस मैकेनिज्म, कौन सी डिफेंस मैकेनिज्म में व्यक्ति अपना गुस्सा दूसरों पर स्थानांतरित करता है? ऐसा आप सभी कभी-कभी करते होंगे। <laughs> कन्वर्सन, डिल्यूजन, प्रोजेक्शन या रिप्रेशन। तो प्रोजेक्शन। ये तो हो गया विटामिन ए की कमी से, और इसमें तीनों होगा। आ, ये भी हो गया। हम्म। कौन सी डिफेंस मैकेनिज्म में व्यक्ति अपना गुस्सा दूसरों पर स्थानांतरित करता है? प्रोजेक्शन में। एंटी एंग्जाइटी द्वारा एक एंटी एंग्जाइटी दवा का उदाहरण कौन सा है? प्रोमाइजिन, डाइजिम, डाइजीपम, लिथियम कार्बोनेट या पेरिनॉर्म। ये आप सबके लिए होमवर्क रहेगा, इसके आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में देंगे। ये होमवर्क वाला क्वेश्चन है।
ऐसी थेरेपी जिसके प्रभाव से पति पत्नी के मध्य संबंध को मधुर बना सकते हैं, इन दोनों में से ही एक है, फैमिली थेरेपी या मेरा मेराइटल थेरेपी। ऐसी थेरेपी ऐसी थेरेपी जिसके प्रभाव से पति पत्नी के मध्य संबंध को मधुर बना सकते हैं, मेराइटल थेरेपी। इनमें से कौन सा कारण सी, सीजोफ्रेनिया के लिए उत्तरदायी है? Genetic factor, psychosocial factor, socio culture factor या उपरोक्त सभी। इनमें से कौन सा कारण सीजोफ्रेनिया के लिए उत्तरदायी है? Genetic factor, psychosocial factor, socio culture factor, उपरोक्त सभी। तो आंसर होगा उपरोक्त सभी। हिप हिप्नोटिज्म सम्मोहन पद्धति है वीकनेस को दूर करने के लिए, आर्थिक सहायता करने के लिए, मानसिक बीमारी को ठीक करने के लिए या उपरोक्त में से कोई नहीं। हिप्नोटिज्म सम्मोहन पद्धति होती है मानसिक बीमारी को ठीक करने के लिए। प्रयोगात्मक मनोविज्ञान पहली बार किस देश में शुरू हुआ? जर्मनी, इंग्लैंड, यूएसए या फ्रांस? प्रयोगात्मक मनोविज्ञान पहली बार किस देश में शुरू हुआ? यूएसए। प्रकाश के प्राथमिक रंग हैं लाल, नीला, पीला, हरा, लाल, नीला और हरा, कला सफ, काला, सफ़ेद, लाल, नीला, हरा या पीला, नीला, लाल और भूरा। प्रकाश के प्राथमिक रंग है, सिंपल सा क्वेश्चन है, लाल, नीला और हरा। प्याजे के अध्ययन का संबंध है बच्चों के भाषा विकास से, बौद्धिक विकास से, बच्चों के सामाजिक संबंध के विकास से या उपरोक्त में से कोई नहीं। प्याजे के अध्ययनों का संबंध है बौद्धिक विकास से। ट्रेंड्स का सही अर्थ है नया परिवर्तन, विशेष दिशा में परिवर्तन या नए विकास में, या डी ऑप्शन मान लीजिए आप, उपरोक्त में से कोई नहीं। ट्रेंड्स का सही अर्थ है विशेष दिशा में परिवर्तन। ये क्या है? विशेष दिशा में परिवर्तन। स्पिरिचुअल ट्रेंड्स कौन सी प्रैक्टिस पर प्रभाव नहीं डालते? शैक्षणिक प्रैक्टिस, नर्सिंग प्रैक्टिस या प्राइवेट प्रैक्टिस। स्पिरिचुअल ट्रेंड्स कौन सी प्रैक्टिस पर प्रभाव नहीं डालते? तो शैक्षणिक प्रैक्टिस पर।
आधुनिक ट्रेंडर्स नर्सिंग एजुकेशन में किस पर जोर देते हैं? प्रयोगात्मक लर्निंग पर, कार्य करके सीखने पर, एक्सपोजर के द्वारा सीखने पर, सैद्धांतिक रूप से सीखने पर। तो आधुनिक ट्रेंडर्स नर्सिंग एजुकेशन प्रयोगात्मक लर्निंग पर जोर देते हैं। स्टूडेंट स्टूडेंट नर्सेज एसोसिएशन की स्थापना किस वर्ष हुई? 1920, 1925, 1929 या 1935? तो स्टूडेंट नर्सेज एसोसिएशन की स्थापना 1925 में हुई। रजिस्ट्रार किस संस्था का हेड होता है? एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन का, स्टेट नर्सिंग काउंसिलिंग का, या नर्सिंग स्कूल का, या हॉस्पिटल का? तो रजिस्ट्रार किस संस्था का हेड होता है? स्टेट नर्सिंग काउंसिल का। नर्सिंग में रिसर्च का उपयोग है साइंटिफिक नॉलेज को विकसित करना, क्वालिटी नर्सिंग केयर को सुधारना, निर्णय करने की क्षमता को सुधारना। तो इसमें सभी पॉजिटिव दिख रहे हैं, तो जाहिर सी बात है उपरोक्त सभी। मानव शरीर में सबसे लंबी और मजबूत हड्डी है ह्यूमरस, टीबिया, रेडियस या फीमर। तो मानव शरीर की सबसे लंबी और मजबूत हड्डी फीमर को बोलते हैं। अब ये बताइएगा कि ये फीमर कहाँ होती है, ये फीमर वाली हड्डी कहाँ होती है, कमेंट बॉक्स में। डेल्टाइड पेशी पाई जाती है भुजा में, टांगों में, पेट में या ऊपरी पीठ में। ये भी आपका आज का क्वेश्चन होमवर्क रहा, कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो आपको कैसा लगा, अच्छा लगा तो please like, share and subscribe my channel. Thanks for watching.